दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को शराब नीति के मामले में 21 मार्च से जेल में बंद किया गया था और अब उनके खिलाफ दो मामलों पर सोमवार को दो अलग-अलग कोर्ट में सुनवाई की गई। पहले मामले में सुरजीत सिंह यादव ने PIL दायर किया था, जिसमें उन्होंने जेल से सरकारी आदेश देने पर रोक लगाने की मांग की थी। इस मामले पर एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मनप्रीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की बेंच ने याचिका खारिज कर दी। वहीं दूसरे मामले में केजरीवाल की ईडी के रिमांड का मामला था, जो कि आज ईडी ने उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया था। कोर्ट के बाहर केजरीवाल ने मीडिया से कहा कि उनके खिलाफ हो रहे कार्य देश के लिए अच्छे नहीं हैं। वहीं इसके साथ ही केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल भी कोर्ट में मौजूद रही। आपको बता दें कि केजरीवाल को 21 मार्च को गिरफ्तार किया गया था और उन्हें 22 मार्च को अदालत में पेश किया गया था। कोर्ट ने उन्हें 28 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेज दिया था, जिसके बाद 28 मार्च को हुई सुनवाई में रिमांड 1 अप्रैल तक बढ़ा दी गई थी। अब सुनवाई शुरू हो चुकी है और अब यह देखा जा रहा है कि क्या केजरीवाल को 15 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। जी हां, 15 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इसके साथ ही कोर्ट से केजरीवाल ने कहा कि जेल में 3 किताबें दी जाए, गीता, रामायण और हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड।